बढ़िया विकेट शुरुआती रंज जोनने के लिए खेल शुरू होने वाट फाइव फूर फ्री टू वाण गो लेक्ट स्पिननर आ रहेंगे इन बाजी के लिए जाहिर तोरके ये नई चीज पोचने तो नहीं सिखाई होगी बहुत अच्छा प्रयास फील्डर द्वारा बढ़िया थ्रोग फील्डर्स मेर्दार में जा रहे हैं अपनी ताकत का प्रणदर्शन किया इस धमा केदा शॉट से बाल माल बचे बाल का पैर के लाइन के आगे अपार देगी लोगा हो अब समय है जादा रंग बटोरने का क्योंकि मिल गई है फ्री हिट अपार देगा आउट और जेश्म का माहौल फिल्डिंग उनिट लगता है बल्ले बाज ना खुछ इस मिरने से और अमपार ने अपना डिसीजन बदल दिया है चार रंग के साथ ही ओवर समाख खिला बैटिंग टीम के लिए बहुत अच्छा ओवर गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर उठा के खिला है सीधा मैदान की तरह और गेंद गई चार रंग के लिए बहुत सुन्दर गेंद स्विंग करती गुराना जबर्दस जटका ठोक दिये चेराना बाजने बाले का बाहरी किनारा लग सप्राला देप तरificar गिलाइब कि दिलिवरी उड़ा के रख दिया बेल्स को बेल्स की बत्तियां जली क्या गेम थी टेल एंडर जा रहे हैं खेलने के लिए लगता है कैप्टन का कोई नया प्लान है कि लाईयों का चस्तमाल ये इनको कि आशा करते हैं बल्ले बाद स्पिन का समय आक्रमण के लिए आ रहें ओफ स्पिनर बल्ले बास तैयार जबकि यहां फिल्डिंग में कुछ और परिवर्ता है गेल बास कि इस डिलिवरी ने बल्ले बास को बीट कर दिया है हमने बास को जगा मिली आपसेट का फिल्डिंग के बीच अब बाइर ने वाइट बॉल का इशारा किया अब बास चक्मा खा गए कीपर को पूर्ण विश्वासिस अपील से तीसरे अंपायर को रेफर किया गया है वाँ कमाल दिखाया कीपर ने तेजी से बॉल की लाइन में आए और स्टंप कर दिया ये गिरी पारी की पहली विकेट सीधा लंबा खिलाए डाउन दे ग्राउंड चार रन के लिए गेंज जा रही है लगता है गेंज बास को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेंज पे ही चौका इस बार गेंज के नीचे आए और लॉफ कर दिया छे रन के लिए ओवर के अंतिन गेंज पर खेल रोमांचा कंत की तरव गॉलर की परपेक्ट लेंड डिलिवरी बहुट शांदा बले बास दूविधा में गेंज आरी पांडरी की और उसी के साथ पारी किसमाती भी हुई रन भादने की ज़रूरत ही नहीं अपना खाता खोला करारे शॉट के साथ गेंज जाती हुई अच्छा बदलाव यहाँ पर मजबूर किया बले बास को डिफर्ण करने के लिए कैजेड और यह कैच आउट वील्ड में सही अनुमान के साथ महत्वपूर्ण विकेट गिरी एक महत्वपूर्ण समय पर इस मुकाबले में उच नीच होती रही और अंत में एक विजेता टीम बनी क्या मैच रहा